कैंसर की नकली दवा बनाने वालों पर E.D. ने शिकन जाक कस लिया है दिल्ली NCR में करीब 10 छिकानों पर रेट डाली गई और लाखों का कैश जब्त किया गया दिल्ली NCR में लोगों की जान से किस तरह खिलवाड किया जा रहा था वो E.D. की ये रेट बताती है कैंसर जैसी गंभीर बिमारी के लिए नकली दवा का जहर पांटा जा रहा था अब E.D. ने ऐसे लोगों पर नकेल कसने के लिए बड़े पैमाने पर रेट मारी है कैंसर की नकली दवा के मामले में E.D. ने कारवाई करते हुए 10 ठिकानों पर छापे मारी की दरसल जांच में खुलासा हुआ की एक संगठित गिरो है जो कैंसर की नकली दवा बनाता है और पेचता है E.D. ने गिरो से जुड़े आरोपी, विफल जैन, सूरद श्यत, नीरच चोहान, कोमल तिवारी, अभी नए, परवेज मलेक और तुशार चोहान के ठिकानों पर छापे मारी की कारवाई को अनजाम दिया है सर्च अभियान के तहट E.D. ने 65 लाख रुपए कैश भी बरामत किये है कहा जा रहा है कि इसके अलावा संदिक्तों के कबजे से चल और अचल संपत्यों के बारे में कई आपत्ती जनक दस्तावेज भी बरामत किये गए हैं दिल्ली NCR में तलाशी और छापे मारी की कारवाई अभी भी जारी है दिल्ली में कैंसर की नकली दवा का परदा फाश होने के बाद दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने F.I.R. तरज की थी अब उसी F.I.R. को आधार बनाते हुए एडी ने च्छापे मारी भी शुरू की है राजदानी दिल्ली में कैंसर की नकली दवा का कारुबार जोर शोर से चल रहा है इसमें मरीजों की जान से सीधा खिलवार है ही साथ में मरीज के घरवालों पर भी आर्थिक बोज पढ़ता है तो कि कैंसर का इलाज काफी लंबा चलता है और इसमें खर्च भी बहुत ज़्यादा आता है लेकिन नकली दवा के सौदागर लोगों की जान से खेल रहे थे ये बात भी सामने आ रही है कि इस रैकेट के तार दूर दूर तक पहले हुए है अमूमन उन लोगों को टार्गेट किया जाता था तो दिल्ली में दूसरी जगहों से इलाज कराने आते थे उनके तीमारदारों को कैंसर का सस्ता इलाज और सस्ती दवा का लालच दिया जाता था गुरूगराम साउथ सिटी के एक फ्लैट में दवाओं का स्टॉक भी परामत किया गया है तिल्ली पुलिस की क्राइम बरांच ने आठ आरोपियों को गरिफतार किया है जिसमें दो करमचारी एक अस्पताल के ही बताए जा रहे है अब एडी नकली दवा के एक गोरक धंदा चलाने वालों के खिलाब सीधे तौर पर एक्शन ले रही है जाज परताल के बाद ही सामने आएगा कि गिरो का नेटवर्ग कहां कहां तक फैला हुआ है वही अलिगण की बात करें तो यहां नकली मेडिकल स्टोर पर ड्रक्स दिपार्टमेंट ने च्छापा मारा बन्ना देवी इलाके के रसल गंज का ये मामला है कैमिस्ट की दुकान को लेकर लगातार शिकायत ने मिल रही थी आज रसल गंज में राजेंदर मेडिकल स्टोर में कुछ नकली दवाईयां और कुछ प्रतिबंदित दवाईयों के संबन में शिकायत मिलने पर जाच की गई और वहां से कुछ सैंपिल भरे गए इसके बाद दुकान पर अग्रिम करवाई की जाए देर राज को पड़े इस च्छापे के बाद नकली और प्रतिबंदित दवाईयां मिलने पर दुकान को सील कर दिया गया है बीरो रिपोर्ट न्यूज 18 और जदलपुर से बड़ी ख़बर आपको बता दे ट्रेनी आईपिएस की अचानक तबियत खराब हो गई इलाज के लिए ट्रेनी आईपिएस को राइपोर रेफर किया गया है कल रात वो जब जिम पहुँचे आईपिएस उदित पुशकर तो उनकी तबियत खराब हुई सांस लेने में उन्हें परिशानी शुरू हो गई तो देरात उन्हें मिकाज में भरती किया गया और अब उन्हें बहतार इलाज के लिए राइपोर रेफर किया गया है तो हमारे साथ इस बिलिटन में फिलाल इतना ही खबरे लेकातार जा रही है जुड़े रही है तो अबस्ता